प्रयागराज कोत्वाली पुलिस और एसोजी टीम के संयुक तत्वाधान में नकली प्लेटलेट्स बेचने वाले गिरों के 10 आरोपी हुए गिरफताद पुलिस गिरफत में पकड़े आरोपियों के पास से 18 पाउच प्लाजमा, 3 पाउच संदिग्ध प्लेटलेट्स, 1,02,000 रूपे नकद, 3 दो पहिया वहन समेट 13 मुबाइल फोन बरामद हुए है वो दे लेते थे, ब्लड बैंक से, चुकि उसके लिए डोनर की आवशकता नहीं होती है जैसा मैंने बताए, दस लोग इरफतार किये गए हैं, इनके पास से कई पाउचेज बरामद किये गए हैं साथी साथ, इनके पास से 1,02,000 कैश, बाइक्स, मुबाइल फोन्स बरामद किये गए हैं फर्दर हम इसमें और तहकीकात कर रहे हैं, इन्वेस्टिगेशन में और जो भी तत्य सामने आएंगे, एकॉर्डिंगली हम करवाई करेंगे साथी साथ, इनके विरुद गैंक्स्टर था, अन्य जो विदिक प्राउधान है, उसके अंतरगत भी विदी संगत तरीके से हम करवाई करेंगे पकड़े गए आरोपी प्रयागराज के ही रहने वाले हैं, जो वरतमान में डेंगू बीमारी से जूज रहे मरीजों के तीमारदारों की हैरानी व परेशानी को देखकर प्लेटलेट्स नमिल पाने पर मनमाने तरीके से प्लेटलेट्स बेचने का काम सरकारी हॉस्पिटलो में करते थे. कोत्वाली पुलिस को मिली मुक्विर की सूचना पर दस नकली प्लेटलेट्स बेचने वाले आरोपियों को नकली प्लेटलेट्स वपलाजा को बेचते हुए रंगे हाथों गिरफतार कर लिया. पुलिस गिरफत में पकड़े गए आरोपियों ने सक्त कूचताच में बताया कि निरधारत शुल्पर ब्लड बैंक से प्लाजमा खरीद कर जिसमें लगभग 350 मिली लीटर प्लाजमा रहता है जिसको खाली पाउच में और नकली रैपर में मिलाकर 50-50 मिली लीटर प्लाजम खरीद लेते थे एक आरोपी सर्फराज ग्लोबल लैब में काम करता था जो लैब की जानकारी होने का फाइदा उठाकर प्लाजमा से तयार प्लेटलेट्स बनाकर सहयोग करता था आए बिलाओन कि खाँ है तो गहीं है तो भॉध वर भॉध वह रहीं है अरे इसे देखाहा दो आए भी आए भी बिलाओन वहीं है आए तो अगल कुछ और इस लेकार इसे बाए बिलाओने कुछ नरीए